Hey everyone, I hope you all are doing well. Welcome to our channel. तो जैसा कि आप देख सकते हैं, यह है vinyl flooring mat या फिर vinyl flooring रोल। तो ये जो रूम है ये बेसिकली एक रेंटेड घर है जिसका जो टोटल कारपेट एरिया है वो है थाउजेंड स्क्वायर फीट। तो इसके अंदर हमने पूरे में vinyl flooring sheet इंस्टॉल करी थी। तो स्टार्ट किया था इस रूम से। इस रूम में सबसे पहले हमने जो रूम का डायमेंशन है वो उसके अकॉर्डिंग जो शीट है वो कट कर ली एंड then इसकी अब हम पेस्टिंग कर देंगे। तो ये वीडियो एक ब्रीफ वीडियो होगी जिसके अंदर मैं आपको कोशिश करूँगा पाँच मिनट के अंदर अंदर बता दूँ कि कौन से वो चार से पाँच स्टेप है जिससे आप इजीली vinyl flooring sheet जो है वो इंस्टॉल कर सकते हैं। एंड टुवर्ड्स द एंड मैं आपको कुछ टिप्स, ट्रिक्स एंड कुछ चीज़ों का, जिन चीज़ों का आपको ध्यान रखना होता है, क्या-क्या प्रिकॉशंस लेने होते हैं, वो भी सारी चीज़ें मैं आपको बता दूंगा। तो जैसा कि देखा आपने कि हमने एक पीस जो है वो कट कर लिया था एंड उसके बाद उसे इंस्टॉल कर दिया था। तो मैं अब सेकंड पीस से आपको बताऊंगा जो हमने ये सेकंड लेंथ, जैसे कि ये जो एक पीस डाला है हमने, इसको कहते हैं फर्स्ट लेंथ। तो सेकंड लेंथ डालेंगे हम, तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। सबसे पहले हमने फ्लोर को जो है वो क्लीन कर लिया। उसके बाद जैसे कि हमने फर्स्ट पीस कट किया था मेजर करने के बाद, उसके बाद हमने सिमिलरली जो ये सेकंड लेंथ है, सेकंड पीस है, वो भी कट कर लिया था। तो जो ये बैक साइड है vinyl flooring की, इसके पीछे हम जो है ये एडेसिव लगाएंगे, ठीक है। आगे मैं बताऊंगा कि कौन सा एडेसिव हम यूज़ करते हैं, क्योंकि काफ़ी लोग हमसे पूछते हैं। तो ये वाला जो एडेसिव है ये काफ़ी अच्छी क्वालिटी का एडेसिव रहता है जिसका नाम है एस आर फाइव जीरो फाइव। बाकी आगे मैं आपको दिखा भी दूंगा। इसकी पूरी बकेट लगी थी, ठीक है, क्योंकि एरिया जो था वो था ऑलमोस्ट थाउजेंड स्क्वायर फीट, ठीक है। तो इसके पीछे हमने प्रॉपरली ये एडेसिव लगा लिया था एंड इसको हमने सूखने के लिए छोड़ दिया। उसके बाद जो ये आप देख सकते हैं, हमने जो फ्लोर है ये मार्बल फ्लोर है, ठीक है। फ्लोर की कंडीशन काफ़ी सही थी, एज इन की फ्लोर कहीं से भी टूटा हुआ नहीं था, you know uneven नहीं था एंड कहीं से भी उसके अंदर ऐसा नहीं था कि गड्ढे वड्ढे हो रखे हैं। फ्लोर सिमिलर का मतलब काफ़ी हद तक स्मूथ एंड इवन था। उसके बाद उसमें भी हमने एडेसिव लगा के उसको थोड़ी देर सूखने के लिए छोड़ दिया। ये आप देख सकते हैं एडेसिव। तो फेविकॉल की तरफ से हम S R five zero five use करते हैं। एस आर की फुल फॉर्म होती है सिंथेटिक रबड़, ठीक है। तो उसके बाद ये अप्रॉक्सीमेटली फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ की जो है पूरी बकेट आती है फाइव लीटर की, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं हमने सेकंड पीस जो है, जो कि हमने अभी बाहर छोड़ रखा था, वो हमने बिछाना चालू कर दिया है। तो इसको हमने पहले ही नाप लिया था, ठीक है। तो उसके अकॉर्डिंग कट करा एंड then उसके पीछे एडेसिव लगाया, फ्लोर पे एडेसिव लगाया, बेसिकली दो लेयर एडेसिव की लगाई, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तभी मैं कहता हूँ कि हमारे चार्जेस हो सकता है हल्के से ज़्यादा हो, क्योंकि हम प्रॉपरली काम करते हैं, टाइम लेकर काम करती हैं। ये तो वीडियो है तो इसलिए आपको मैं पाँच मिनट के अंदर बता रहा हूँ। बाकी एक रूम में लगाने के लिए भी आपको कम से कम दो से तीन घंटे लग जाते हैं vinyl flooring लगाने में, ठीक है। तो ये आप देख सकते हैं हमने कैसे जो है फ्लोरिंग को पहले बिछाया एंड then यहाँ पे कट कर दिया। कट करने के बाद उसके बाद यहाँ पे बिछा रहे हैं दोबारा एंड पेस्टिंग कर रहे हैं, प्रेस कर रहे हैं प्रॉपरली ताकि कोई भी बबल ना हो एंड सब जगह से जो है फ्लोरिंग चिपक जाए। कटिंग के लिए हम यूज़ करते हैं कटर। तो जो क्लाइंट थे उन्होंने बोल दिया था कि हमें स्कर्टिंग में फ्लोरिंग नहीं लगानी है, तो इसलिए हम फ्लोरिंग नहीं लगा रहे हैं। बीच में जो जॉइंट आता है उसमें क्या होता है कि जो जॉइंट होता है वो ओवरलैप होता है, मतलब एक फ्लोरिंग के ऊपर दूसरी फ्लोरिंग आती है एंड then उसकी कटिंग हो जाती है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कटिंग जो होती है वो ओवरलैपिंग एरिया की होती है, मतलब एक के ऊपर जो एक एरिया होता है उसकी कटिंग हो जाती है, नीचे से एक पीस निकलता है, ये आप देख सकते हैं, एंड then वो मिल जाता है, जो जॉइंट होता है वो ईजिली मिल जाता है, ठीक है। तो आई होप आपको जो है वो वीडियो अभी तक समझ आई होगी। वीडियो समझ आई है, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी है तो मेक श्योर कि आप वीडियो को लाइक करें। आपके कोई भी डाउट है feel free to comment down below. Also channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको मैट्रेसेस और फर्निशिंग से रिलेटेड सारी अपडेट्स मिलती रहे। We regularly put out content related to mattresses, floorings, wallpapers, wall panellings, sofa raw material, curtains, blinds etcetera. So make sure कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगा ताकि आपकी जो फ्लोरिंग है वो प्रॉपरली इंस्टॉल हो, ठीक है। सबसे पहले तो आपको मेक श्योर करना है कि जो आपका फ्लोर है वो सपाट हो, ठीक है, स्मूथ हो, इवन हो, गड्ढे वड्ढे ना हो। अगर गड्ढे वगैरह हैं तो आप नीचे उसके पीओपी से पहले उसको स्मूथ कराइए, ठीक है। दूसरी चीज़ आपको क्या करनी है कि आपको अपने फ्लोरिंग जो है वो मेजर करनी, कर लेनी है एंड इस बात का ध्यान रखना है कि आपको थोड़ा वेस्टेज और थोड़ा एक्स्ट्रा भी लेकर चलना है। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि अगर आपका जो फ्लोर है वो सपोज़ 500 स्क्वायर फीट का है तो आपकी 500 ही फ्लोरिंग लगेगी, ऐसा कभी भी नहीं होगा। हमेशा एक्स्ट्रा लेकर चलना होता है, वेस्टेज वगैरह सब इंक्लूड करके चलना होता है। बाकी डिपेंड करता है कि, अ, कैसा डिज़ाइन है। दूसरी इंपॉर्टेंट बात आती है कि quality of sheet. For example, जैसे कि मैंने ऑलरेडी बताया कि ये रेंटेड अपार्टमेंट है, तो उन्होंने जो है वो जो हमारे पास मिनिमम क्वालिटी की जो शीट होती है वो भी अच्छी क्वालिटी की है। लाइफ जो आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो है somewhere between 3 to 5 years at your residence, ठीक है। तो वहाँ पे आप इजीली इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, खर्चा भी ज़्यादा नहीं आता है। एंड आपका जो पर्पस होता है टेम्प्रेरी, आपको कोई फ्लोरिंग चाहिए, टेम्प्रेरी रेनोवेशन चाहिए, तो वो भी पर्पस सॉल्व हो जाता है। इसके बाद एक 40 रुपीज़ पर स्क्वायर फीट वाली भी फ्लोरिंग है। इसका तो जो प्राइस है, जो अभी आप फ्लोरिंग देख रहे हैं, इसका प्राइस है 25 रुपीज़ पर स्क्वायर फीट। बाकी इससे ऊपर एक आती है, वो आती है 40 रुपीज़ पर स्क्वायर फीट। एक आती है 55 रुपीज़ पर स्क्वायर फीट। वो जो है फ्लोरिंग हम रिकमेंड करते हैं फॉर इंडस्ट्रीज़, ठीक है। तो इंडस्ट्रीज़ में जब भी काम होना होता है तो वहाँ पे हम वो फ्लोरिंग रिकमेंड करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपको एक बार एक वीडियो दिखाता हूँ, और ये वाली जो वीडियो है ये हमने अपने चैनल पे भी अपलोड कर, कर दी है, तो आप वो वीडियो भी चेकआउट कर सकते हैं।
बेसिकली सबका पर्पस अलग होता है, किसी को लॉन्ग टर्म चाहिए होती है, किसी को कोई शॉर्ट टर्म सोल्यूशन चाहिए होता है, किसी को ऐसा होता है कि कुछ ड्यूरेबल एंड रिलायबल चाहिए होता है। तो उसके अकॉर्डिंग हमारे पास बेसिकली चार फ्लोरिंग ऑप्शंस है। एक twenty five rupees पर स्क्वायर फीट की vinyl flooring है जो आप वीडियो में देख रहे हैं। इसके बाद एक इससे हैवी क्वालिटी आती है जो कि होती है फोर्टी रुपीज़। इसके बाद एक इंडस्ट्रीज़ के लिए या फिर जहाँ फुटफॉल ज़्यादा होती है, कुछ मशीनरी वर्क होना होता है, तो वहाँ के लिए fifty five rupees पर स्क्वायर फीट है। एंड then उसके बाद जो हमारे पास आते हैं वो आते हैं प्लैंक्स, जो कि है seventy rupees पर स्क्वायर फीट। आपको सारी वीडियोस हमारे चैनल पर मिल जाएगी। ऑल्सो मैं ऊपर आई बटन में भी लिंक दे दूँगा। तो ये आप देख सकते हैं फाइनल लुक जो था पूरे घर का, approximately thousand square feet of area था। तो ये देख सकते हैं आप, हमने पूरे घर में कर दिया था, राइट। एक बात का आपको और ध्यान रखना होता है कि जो भी फर्नीचर वगैरह होता है उसको लिफ्ट एंड शिफ्ट करना होता है, ड्रैग नहीं करना होता है। आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आपका स्टिल कोई डाउट है feel free to comment down below. बाकी आप हमारे चैनल पर जो है वहाँ पे कमेंट कर सकते हैं। ऑल्सो मेक श्योर कि आप वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching, thanks for supporting.